हेलो दोस्तों and welcome back to the channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, प्रेग्नेंट महिला को उनका बच्चा गर्भ में पहले हफ्ते से ही पूरे नौ महीने तक इस बात की एक चिंता होती है कि मेरा बच्चा गर्भ में स्वस्थ तो है, उसका विकास अच्छे से हो रहा है या नहीं, और मुझे कैसे पता चलेगा। हर बार तो डॉक्टर के पास जाना, हर हफ्ते डॉक्टर के पास जाना, हर हफ्ते सोनोग्राफी कराना बिल्कुल भी सुटेबल नहीं होता है और ऐसा कराया भी नहीं जाता है। लेकिन हर दिन माँ बच्चे की चिंता ज़रूर करती है और हर दिन क्या, हर सेकंड हर मिनट आप अपने बच्चे के बारे में सोचती हैं। तो ऐसी ही कुल पांच बातें मैं आपको बताऊंगी जो आप खुद महसूस करिए और खुद जान जाइए कि आपका बच्चा बिल्कुल हेल्दी है, बहुत ही अच्छा स्वस्थ है, उसका विकास अच्छे से हो रहा है। तो नंबर वन कि बच्चे के मूवमेंट जनरली साढ़े चार महीने से शुरू हो जाती है और ये नाभि के नीचे हल्की हल्की सी फील होती है। तो अगर साढ़े चार महीने तक या पाँच महीने तक भी बच्चे की मूवमेंट आपको फील होने लगी है, ये दो चीज़ें मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पहली बार आप माँ बन रही हैं तो आपके लिए ये एहसास बहुत ही नया होता है। तो साढ़े चार महीने में जो बच्चे की हलचल है वो महसूस तो होती है, लेकिन आपको गैस के जैसा फील हो सकता है नाभि के नीचे, या हल्का सा गुदगुदी जैसा महसूस हो सकता है, या कई महिलाएं तो समझ भी नहीं पाती हैं कि बच्चे की मूवमेंट है। तो इस वजह से पहली बार प्रेगनेंसी है तो पाँचवें महीने तक आपको फील हो जाएगा कि बच्चा मूवमेंट कर रहा है। और अगर आप दूसरी बार प्रेग्नेंट हुई हैं तो आपके लिए तो ये बहुत ही कॉमन बात है, आपको पहले से पता है कि बेबी मूवमेंट कैसे करता है। तो देखिए, पाँचवें महीने तक बच्चे की गर्भ में हलचल फील होती है और उसके बाद हर दिन आपको एक घंटे में मैक्सिमम फोर टाइम्स और मिनिमम टू टाइम्स में बच्चे की मूवमेंट कहीं भी कुछ भी करते हुए भी फील हो रही है, तो आपका बच्चा बहुत हेल्दी है। अब टिप नंबर टू ध्यान में रखना है कि आपके गर्भ की जो एमनियोटिक फ्लूइड होती है उसका लेवल परसेंटेज सही है या नहीं, और ये कैसे पता लगेगा। तो जब ultrasound होता है तो ultrasound जिस भी डॉक्टर से आप करवाते हैं वो इस बात को आपको बता देंगे। उनसे पूछ लेना है जनरली कि सब कुछ ठीक तो है डॉक्टर, आप जो चेक कर रहे हैं बच्चा जिस पानी की थैली में है वो सब कुछ बराबर तो है, तो डॉक्टर वहीं पे आपको बता देंगे। आपको आपकी गाइनो के पास तक पहुंचने से पहले ही पता लग जाएगा। एमनियोटिक फ्लूइड का बहुत ज़्यादा लेवल हाई होना या बहुत ज़्यादा लेवल डाउन चला जाना, ये दोनों ही परिस्थितियाँ अच्छी नहीं मानी जाती है। इसमें जनरली नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस भी कम हो जाते हैं, तो वो आपको केवल ultrasound report से ही पता चलता है। नंबर थ्री कि आप जब प्रेग्नेंट हैं तो आपका वजन कितना बढ़ रहा है। आपने नोटिस किया होगा कि जब भी आप अपने गायनों को मिलने जाते हो वो वेइंग मशीन पे आपको खड़ा कर देती हैं और आपके वेट को चेक करती हैं। आपको पता है ऐसा क्यों करती हैं? क्योंकि जनरली एक healthy pregnancy में किसी भी महिला की जो वेट गेनिंग होती है वो सात से लेकर सत्रह किलो तक हो सकती है।
और मैं आपको healthy pregnancy के लिए 10 से 12 किलो गेन करना ही होता है। तो ये एक ज़रूरी चीज़ है कि महिला का वज़न बढ़ना चाहिए। तो इस वजह से हर हफ्ते या हर महीने जब भी डॉक्टर के पास जाओगे वो आपका वज़न चेक करेंगे और अगर आपका वज़न सही रूप से बढ़ रहा है, जितनी रिक्वायरमेंट है वीक बाय वीक, तो फिर सब कुछ ओके है। टिप नंबर फोर, कई बार ऐसा होता है कि ना चाहते हुए भी प्रेग्नेंट महिला को जेस्टेशनल डायबिटीज़ की प्रॉब्लम या पहले से शुगर की प्रॉब्लम, हाई बीपी की प्रॉब्लम या फिर आपके गर्भ में जो बच्चा पल रहा है उसकी प्लासेंटा से जुड़ी हुई कोई प्रॉब्लम है या अदर हेल्थ इशू है, तो ऐसी परिस्थिति में भी बच्चे को इसका रिफ्लेक्शन दिखाई देता है, मतलब बच्चा कमज़ोर हो सकता है। लेकिन घबराना नहीं है। आपके डॉक्टर को अगर आपकी मेडिकल हिस्ट्री पता है कि आपके साथ ऐसी दिक्कत हो रही है तो वो आपको मेडिसिन देंगे और आपका बस एक काम है कि वो मेडिसिन को प्रॉपर टाइम से लेना है ताकि गर्भ में पल रहे बच्चे तक आपकी हेल्थ का कोई भी असर ना पड़े। तो इन कंडीशंस में भी बच्चे को बहुत ही अच्छा हेल्दी रखा जा सकता है। अब इसके अलावा लास्ट टिप ये है कि समय पे डॉक्टर के पास जाना, जब भी आपको बोला गया है चेकअप के लिए, समय पे मेडिसिन्स का लेना और टाइम से खाना खाना, ये बहुत ज़रूरी है प्रेग्नेंट महिला का। टेंशन फ्री रहना, किसी भी तरह का कोई ज़्यादा तनाव ना लेना, फिजिकल एक्टिव डॉक्टर के गाइडेंस में रहना, अगर रिस्की प्रेगनेंसी नहीं है तो ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करनी पड़ेगी अगर आप अपने बच्चे को हेल्दी रखना चाहती हैं। मदर जितनी फिट होती है उतना ही बेबी भी फिट होता है, क्योंकि जो भी आप सोच रही हैं, जो भी कर रही हैं, उसका प्रभाव डायरेक्टली बच्चे को पड़ता है। बच्चा कई बार आपकी बातों को सुन भी लेता है पेट में, बोलते हैं ना गर्भ संस्कार इसीलिए किया जाता है। तो अपने आप को पॉजिटिव रखिए और स्ट्रेस फ्री रखिए, कोई तनाव की बात नहीं है। डिलीवरी अपने आप आसानी से हो जाएगी, आराम से हो जाएगी, वो सब कुछ भगवान ने फिक्स्ड कर रखा है। बस आपको नौ महीने तक अपना ख्याल बहुत अच्छे से रखना है और आपको पॉजिटिव रहना है। कभी भी किसी भी की भी निगेटिव बातों को नहीं सोचना है, ना सुनना है। किसी की भी कोई भी एक्सपीरियंस भी शेयर कर रहा है ना बहुत ज़्यादा आपके साथ डरावनी, तो उसको भी आप लाइटली ही लीजिए, क्योंकि आप वो तो नहीं हो ना, आपकी डिलीवरी बहुत आसानी से हो जाएगी, ट्रस्ट मी, अगर आप हेल्दी हैं तो। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि इन टिप्स को फॉलो करके आप पूरे नौ महीने जान सकती हैं कि आपके घर में बेबी बिल्कुल स्वस्थ है, सुरक्षित है और बहुत कुशल है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर न्यू है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.